हे गाईज मैं हूँ अमर जैस्वाला और आज मैं आपके लिए बहुत ही बहतरी इन कुश्चन लाए हूँ और पढ़ते हैं इसी के साथ अपनी कुश्चन पर जैसा कि आप लोग देख रहे हो ये दो सेमी सर्किल एक दूसरी को इंटरसेक्ट करना है और हमें find क्या करना है इस औरेंज पोर्शन का एडिया को find करने से पहले हमें इस red portion की एडिया को find करना होगा ये red portion का area आने के बाद हम क्या करेंगे हम इस semi circle का area find कर लेंगे उसके बाद इसमें से subtract कर देंगे इस red portion का area इस red portion का area find करने के बाद हमें क्या मिलेगा ये orange part का area तो आगे बढ़ते हैं जैसा कि हम लोग देख सकते हैं इस figure में ये जो red portion है इस red portion को हम लोग क्या कहते हैं इस red portion को हम लोग कहते हैं segment segment क्या होता है एक circle का वो part जो की एक arc और एक chord से घिरावाओ अगर circle का radius r हो और angle theta हो तो वैसे condition में area of segment जो होता है वो होता है theta upon 360 into pi r square minus r square sin theta by 2 now हम लोग यहां से देख सकते हैं given जो हमारे पास यह theta is equal to 90 degree left hand side जो figure है उसमें आपको दिख रहा होगा यह जो angle है यह हमारे पास 90 given है और radius जो है वो हमारा क्या 7 है वो हमें मिला क्या theta is equal to 90 degree and radius is equal to 7 अब हम theta is equal to 90 and radius is equal to 7 जो है area of segment के formula में put करेगे now अगर theta के जगा पे 90 और r के जगा पे 7 put करें तो हमें क्या मिलेगा like this इस तरह से मिलेगा फिर से हम लोग अगर solve करते हैं तो solve करने के बाद हमें क्या मिलेगा 1 by 4 into 22 by 7 into 7 square minus 49 into 1 by 2 इसे solve करने के बाद हमें area of segment जो मिला वो 14 square unit मिला now हम लोग left hand side figure में देख सकते हैं जो red portion है उसका area हमें मिला 14 square unit so ये वाला जो portion है इसका भी area क्या होगा 14 square unit so हम लोग अब देख सकते हैं next figure में जो red portion है उसका total area हमारे पास क्या आ गया 28 square unit so अब हम लोग area of semicircle find करेंगे तो area of semicircle होता है pi r square by 2 now हमें given a radius square to 7 so 7 put करने के बाद हमें solve करने पर क्या मिलेगा 77 square unit now अब हम इस semicircle के area में से अगर इस red portion के area को subtract कर दें तो हमें क्या मिलेगा इस orange part का area और orange part का area क्या होगा 49 square unit thank you very much for watching this video and sorry for the spelling mistake of circle thank you